बांदा जेल में मुक्तार अंसारी की मौत को लेकर न्याईक जाँच के आदेश दिये गए हैं। इस मामले की जाँच अपर मुख्य न्याईक मजिस्ट्रेट MP MLA कोट गरिमा सिंग करेंगी। बांदा कोट के मुख्य न्याईक मजिस्ट्रेट भगवान दास कुपता ने गर दर्शिता और उचित प्रक्रिया का पालन करना है। बुक्तार अंसारी के परिवार ने दावा किया था कि बांदा जेल में उन्हें जहर दिया गया था। जिससे अंत्तह उनकी मौत हो गई। अंसारी की गुरवार को रानी दरगावती मेडिकल कॉलिज में दिल का दौरा पढ़ने से मौत हो गई। जहां उन्हें जेल में बेहोश पाए जाने के बाद ले जाया गया था। मेडिकल बुलेटिन के मुताविक उल्ती की शिकायत के बाद अंसारी को गुरवार रात मेडिकल कॉलिज में भरती कराया गया। उनके बेटे उमर अंसारी ने आरोप मुझूदगी में कानपुर और प्रयागराज के डॉक्तरों की एक टीम द्वारा किया गया। सुपुर्व एक हाग गाजीपुर जिले के काली बाग कबरिस्तान में होगा। मौस्तर से पांच बार विधायत रहा मुखतार अंसारी 2005 से यूपी और पंजाब की जेलों में बं थे।